प्रणाम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब लोग। देखिए, हम क्रिस्टल स्ट्रक्चर के लिए जो आपके मेथड से उन मेथड को पढ़ रहे थे, हम दो मेथड अभी तक कवर कर चुके थे। आज ये तीसरा मेथड है जिसका नाम है रोटेटिंग क्रिस्टल मेथड। और ये मेथड छोटा सा नन्ना सा, छोटा सा, ये क्या अभी तक आपने जो दो पढ़े वे भी छोटे से नन्हे से थे। आपकी क्लास अभी तक रुक रुक के चल रही थी, अब कल से आपकी क्लास रेगुलर दौड़ पड़ेगी और कोशिश है कल से आपकी Chemistry भी ट्रैक पर आ जाए। तो हम आपसे यहाँ चर्चा करेंगे रोटेटिंग क्रिस्टल मेथड की। तो अगर यहाँ आप देखो, in this method a single crystal specimen is rotated, बेटा इसे सही कर लेना, ये रोटेटेड ओ आएगा यहाँ, ठीक है, is rotated about a fix axis with the help of an electric motor. इसमें क्या है, एक सिंगल क्रिस्टल का एक स्पेसिमेन लिया जाता है और एक मोटर की सहायता से घुमाया जाता है। जैसे मैं आपको बताने की कोशिश करूं, इसकी फिगर बनाने की कोशिश करता हूं, ऐसे ले लिया, यहाँ यहाँ, हम्म, यहाँ ले लिया, यहाँ पे इस तरीके से एक इसमें एक सिंगल क्रिस्टल लगा देंगे अंदर, किसकी मदद से, एक स्पिंडल की मदद से। स्पिंडल का मतलब क्या है, इसे घुमाने वाला यंत्र। ये रहा, एक स्पिंडल लगा दिया, लगा दिया ये स्पिंडल की मदद से, और यहां से इसमें क्या रख दिया, रुको, एक ऐसे ऐसे रख दिया। क्या रख दिया यहाँ पे, एक क्रिस्टल का टुकड़ा। ये स्पेसिमेन रख दिया एक। इसमें क्या थी, आप एक्स रेज डालते थे इस छेद में से, ये स्लिट्स का काम करती हैं एक तरीके से, और एक्स रेज यहां से निकल जाती है। ये समझ में आया? यहां तक तो कोई दिक्कत आपका भी होनी नहीं चाहिए। ब्लैक क्यों चल रहा है भाई, ब्लू चल, ठीक है, ये ऐसे घुमाया जाएगा स्पिंडल की मदद से। यहाँ देखो आप, with the help of an electric motor. In this method a monochromatic beam of X-ray is allowed to fall on single crystal specimen. इस सिंगल क्रिस्टल कहाँ पहुँच गए, इस सिंगल क्रिस्टल स्पेसिमेन पे क्या गिराई जाती है, एक एक्सरे गिराई जाती है। तो यहाँ पे मुझे क्या लगानी पड़ेगी, एक एक्सरे ट्यूब लगानी पड़ेगी। ये मैंने क्या लगा दी, एक, एक एक्सरे ट्यूब लगा दी। ठीक है, क्या है ये बेटा, चाँद मेरे चांदनियों शेर शेरनियों, क्या है ये, एक एक्सरे ट्यूब है। This is x ray tube. अब इसमें से एक्सरेज निकलेगी, फिर आपको फिल्टर लगा के उसे मोनोक्रोमेटिक बनाना पड़ेगा। ये एक्सरेज चल रही है, ये एक्सरेज ये रही। यहाँ पे आपने एक फिल्टर लगाया, ये लगा दिया। ठीक, अब फिल्टर से एक्सरेज निकली और निकल के कहाँ पहुँच गई, इससे किस पर टकराई, इस क्रिस्टल पर टकराई और फिर बाहर निकल गई यहाँ से। अब भाई ये कौन सा दब गया, हम्म, आ गया। यहाँ से क्या निकल गई, बाहर। ये आपकी फिगर थी। तो यहाँ पे आप थोड़ी सी थ्योरी पढ़ो, क्या लिखा हुआ, X-ray is allowed to fall on a single specimen, we use a filter to make the X-rays monochromatic. यहाँ तक हम सारी कहानी कर चुके हैं, जो हमने फिगर में बनाया वो सभी लिखा हुआ है यहाँ पे। A single crystal having dimension of the order of 1 mm is placed at the center of a cylindrical holder. एक mm की लेंथ का योरा यो एक्सिस, सिलेंडर के बीचों बीच जो एक्सिस होती है वहाँ पे होल्डर लगा के यो लगा दिया गया है। With the help of rotating spindle, नीचे जो घूमने वाला वही जिसे मैं बार बार बोल रहा था, उसकी हेल्प से हमने क्या करा है कि स्पेसिमेन लगा दिया क्रिस्टल का। A photographic film is attached at inner circular surface of the cylinder. ये आपका सिलेंडर है, ये पूरा का पूरा, इसके अंदर क्या लगा दी, मोनोक्रोमेटिक फिल्म लगा दी ऐसे, एक लेयर मोनोक्रोमेटिक फिल्म की लगा दी ही। ठीक है, आप बना लेना लेयर, ठीक है, मैं नहीं बना रहा फिलहाल क्योंकि मुझे कोई नीड दिखाई नहीं दे रही, ब्लैक ही पहने। ठीक, बना दी हमने लेयर। फिर क्या कह रहा, the horizontal lines produced diffraction, मतलब जो उसमें हॉरिजॉन्टल लाइन है जो सीधी जा रही है, ट्र, ये वाली लाइन ना जा रही, कहाँ गई, ये, यो, यो क्या प्रोड्यूस करती है, इसमें डिफ्रैक्शन, अ, प्रोड्यूस करती है। Spot on the photographic plate called layer lines, यानी कि इसके अंदर क्या लगी हुई है बेटा, फोटोग्राफिक प्लेट लगी है इसके अंदर। तो जब हम उस फोटोग्राफिक प्लेट को झांकते हैं तो हमें कुछ इस तरह के चित्र मिलता है। लो आपको मैं चित्र बना के दिखाऊं। ये हो गया। यहां से जब देखो ऐसे ऐसे इस तरह के हमें क्या मिल रहे हैं, लाइनें मिल रही हैं। बना लियो आप इस तरह की। इससे ही हमें क्रिस्टल स्ट्रक्चर पता चल जाता है, कहाँ पे कंसंट्रेशन ज्यादा है कहाँ पर कम है। ठीक, अब इसमें देखो इसके एडवांटेज, एडवांटेज आपको बेसिकली पता है क्या, it helps in determination of crystal structure की डिटर्मिनेशन और determination the size of the unit crystal. जो यूनिट क्रिस्टल होता है आपका उसकी साइज बता देगा यो और स्ट्रक्चर बता देगा। तो यही यहाँ पे ये हमारा टॉपिक खत्म होता है। यहाँ पे ये मेनली चीज भी खत्म होती है स्ट्रक्चर वाली। इससे नेक्स्ट टॉपिक मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो थोड़ी छोटी क्लास रही है ये वाली, आगे की क्लास लेंथी रहेगी। ठीक है, आगे की क्लास छोटी नहीं रहने वाली। आगे हम पढ़ेंगे जहां तक है रेसिप्रोकल पढ़ेंगे और थोड़ा सा लेंथ है। ये भी छोटा इस वजह से लगता है क्योंकि डिजिटल बोर्ड है और पीपीटी है, नहीं तो ये क्लास भी पंद्रह से बीस मिनट तक खिंचती है। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। आराम से देखो, नोट्स बनाओ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।